अस्सलाम वालेकुम 11 mathematics unit number 10 trigonometric identities 10 question number 8 है 1 plus tan alpha tan two alpha equals to secant two alpha. तो प्रूफ करने के लिए हमने लेफ्ट हैंड साइड ले ली, इसमें वो हमारे पास 1 प्लस टेन अल्फ़ा और टेन टू अल्फ़ा है। तो what is the value of tan? It's a sine over cos. अब सिमिलरली टेन टू अल्फ़ा है तो इसलिए हमें क्या राइट करेंगे, sine two alpha over cos two alpha. अब इसमें से हमारे पास जो एलसीएम बन रहा है इसका इस डिनोमिनेटर में वन है, तो हम राइट कर लेंगे कॉस अल्फ़ा और कॉस टू अल्फ़ा। अब जब इसको वन को हमने डिवाइड किया तो हमारे पास सेम एज इट इज़ आ गया हमारे पास कॉस अल्फ़ा और कॉस टू अल्फ़ा। ये दोनों वैल्यूज़ कैंसिल होगी तो इसका मतलब हमारे पास आ गया साइन अल्फ़ा और साइन टू अल्फ़ा। अब इसको ज़रा अरेंज कर लें। अब हम इसको अरेंज करते हैं तो पहले cos greater angle two alpha, now फिर अल्फ़ा, सिमिलरली साइन टू अल्फ़ा और साइन अल्फ़ा हमने राइट ऑन कर लिया। डिनोमिनेटर में हमारे पास कॉस टू अल्फ़ा है और हमारे पास कॉस अल्फ़ा है हमारे पास। अब जो कॉस का फार्मूला था हमारे पास अल्फ़ा माइनस बीटा का, वो हमारे पास था कॉस अल्फ़ा कॉस बीटा, इधर माइनस होगा तो अपोजिट क्या आएगा, प्लस साइन अल्फ़ा और साइन बीटा। इसको देखते हुए ये फर्स्ट अल्फ़ा है और ये बीटा प्लस है, तो इसका मीनिंग क्या पता चल रहा है, फार्मूला हमारे पास अप्लाई होगा माइनस का, तो ये फार्मूला जो आएगा अल्फ़ा माइनस बीटा और similarly divide by cos two alpha और कॉस अल्फ़ा। टू अल्फ़ा से हमने अल्फ़ा माइनस कर दिया तो क्या आ गया कॉस अल्फ़ा और कॉस टू अल्फ़ा और कॉस अल्फ़ा दोनों ही कैंसिल होंगे। तो सिमिलरली वन ओवर जो कॉस टू अल्फ़ा है वो हमारे पास क्या आएगा, वन ओवर जो कॉस होता है वो सीकेंट होता है। इस तरह से हमारे पास ये राइट हैंड साइड आ गई। क्वेश्चन नंबर नाइन में लेफ्ट हैंड साइड है two sine theta sine two theta और cos theta plus cos two theta. तो लेफ्ट हैंड साइड हम राइट कर लेनी है। इसमें जो वैल्यूज़ हैं हमारे पास वो हमारे पास टू साइन थीटा और साइन टू थीटा हम एज इट इज़ राइट करेंगे और जो कॉस थीटा है वो भी हमने राइट कर लिया। यहाँ पे कॉस थीटा की वैल्यू है तो यहाँ पे ट्रिपल एंगल का फार्मूला हमारे पास याद हो, हमें अप्लाई करना पड़ेगा ट्रिपल एंगल का। तो कॉस थ्री थीटा जो होगा वो किसकी इक्वल होगा, four cos cube theta minus three cos theta. यहाँ पे इसकी वैल्यू रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास आएगा फोर कॉस क्यूब थीटा और माइनस के थ्री कॉस थीटा।
तो जो सिमिलर वैल्यू आएगी वो टू साइन थीटा और साइन टू थीटा। अब यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यूज़ आ रही हैं वो हमारे पास यहाँ पे कॉस थ्री है और यहाँ पे फोर कॉस क्यूब लिख लिया हमने। इन दोनों को जब माइनस करेंगे तो बड़ी वैल्यू आएगी माइनस थ्री, वहाँ पे साइन आएगा बचेगा टू और कॉस थीटा। अब जब इन दोनों में से हमने कॉमन लेना है वैल्यूज़ में से, तो टू हमारे पास साइन थीटा और साइन है हमारे पास टू थीटा, और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू आ रही है हमारे पास वहाँ से दोनों में क्या कॉमन है, फोर और एक फोर वैल्यूज़ है, दूसरी हमारे पास टू है, फिर कॉस क्यूब क्यूब है, यहाँ पे कॉस है, तो एक तो टू कॉमन आएगा और दूसरी वैल्यू में हमारे पास कॉस कॉमन आएगा। तो इस तरह से हमारे पास आएगा कॉस थीटा और माइनस के वन, तो टू टू से हमारे पास कैंसिल हो जाएगा। इस तरह से जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो बची है हमारे पास साइन थीटा और साइन टू थीटा डिवाइड बाय हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो बची है कॉस थीटा, और ये जो वैल्यू आ रही है हमारे पास कॉस स्क्वायर माइनस वन, तो ये हमारे पास डबल एंगल का फार्मूले के फॉर्म ये भी राइट कर सकते हैं हमारे पास। तो वो यहाँ पे फोर था तो यहाँ पे हमारे पास क्या आना था टू, टू कॉस के थीटा और माइनस वन। तो सिमिलरली यहाँ पे जो वैल्यूज़ हम रिप्लेस कर सकते हैं तो हमारे पास आएगा कॉस टू थीटा। तो फर्स्ट अब ऐसे ही जो इसको लिख सकते हैं हम सेपरेट करके, साइन ओवर कॉस हमने एक सेपरेट कर लिया और sine two theta over cos theta हमने राइट कर लिया। तो फर्स्ट में जो साइन ओवर कॉस है वो हमारे पास होता है टेन, फिर साइन ओवर कॉस जो आएगा वो हमारे पास क्या होगा टेन टू थीटा। तो इस तरह से हमारे पास ये राइट साइड, राइट साइड टेन में लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास sine three theta over sine theta, cos three theta over cos theta है। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड राइट कर ली और इसमें दोनों में देखें जो एलसीएम है वो डिफरेंट है, तो इसका क्या होगा दोनों ही वैल्यू तो हम एलसीएम में राइट कर लेंगे। तो इस तरह से साइन थीटा और कॉस थीटा, जब फर्स्ट का एलसीएम लेंगे तो साइन थीटा कैंसिल होगा, तो इसका मतलब कॉस और ये साइन थ्री थीटा को हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई। तो इस तरह से हम राइट कर लेंगे साइन थ्री थीटा और कॉस थीटा। सिमिलरली कॉस जो कैंसिल होगा तो बाकी जो कॉस थ्री थीटा है वो किससे मल्टीप्लाई होगा साइन के साथ। अब ये दोनों को डिफरेंट हैं तो हमारे पास जो फार साइन का फार्मूला होता है वो होता है हमारे पास अल्फ़ा माइनस बीटा, माइनस का वो होता है sine alpha cos beta minus cos alpha और साइन बीटा।
तो इसलिए हम यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे, ये ये हमारे पास एट मीन्स अल्फ़ा है और ये हमारे पास बीटा, तो three L theta minus theta और डिवाइड बाय हमारे पास साइन थीटा और कॉस थीटा है। अब साइन थ्री थीटा से हमने वन थीटा माइनस थ्री थीटा से माइनस एक थीटा हमने किया तो हमारे पास वैल्यू क्या आ गई, टू थीटा, और डिवाइड बाय हमारे पास है साइन थीटा और कॉस थीटा। तो ये देख सकते हैं इसमें हमने थ्री थीटा माइनस थीटा से माइनस किया तो हमने इसको राइट कर लिया, ये टू थीटा हमने राइट कर लिया। अब फिर साइन टू थीटा को हम क्या लिखते थे फार्मूला, हमने टू साइन थीटा और कॉस थीटा। सिमिलरली हम राइट कर लेंगे साइन थीटा और कॉस थीटा, ये दोनों ही कैंसिल, तो हमारे पास टू आ गया और राइट हैंड साइड पे हमारे पास वैल्यू भी वहाँ पे है टू है। तो हम देखते हैं इसमें हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं राइट साइड पे देखें हमारे पास क्या आ रहा है टू, तो इस तरह से ये हमारे पास इसका राइट साइड आ गया।